हमें इसको चेक करना था कि ये लीप ईयर है या नहीं, तो इसका आंसर बेटे नो है, ठीक है, क्योंकि इसका कुछ ना कुछ रिमाइंडर बच रहा है, रिमेनिंग रिमाइंडर बच रहा है, डैट मीन्स ये 4 पे डिविजिबल नहीं हो रहा है और ये लीप ईयर है। Okay, now see the question number 2, answer the following. Is the year in which India got independence a leap year? Question को समझेंगे ध्यान से। इज द ईयर, क्या वो साल, in which India got independence, क्या वो साल जिसमें इंडिया को स्वतंत्रता मिली थी, अ लीप ईयर, वो लीप ईयर है। ठीक है, आपको पता है हमारा जो देश है वो कब आजाद हुआ था? 15 अगस्त 1947 को। ओके, तो क्या 1947 एक लीप ईयर है? 1947 लीप ईयर है? लीप ईयर नहीं है, क्योंकि इसके लास्ट में देखिए बेटे 7 आ रहा है। 7 जो है 4 के टेबल पे डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि 7 जो है एक ओड नंबर है और ये 7, अ, कुछ ना कुछ रिमाइंडर लीव करेगा 4 के टेबल पे। अगर आप इस पूरे को डिवाइड करेंगे 4 से तो कुछ ना कुछ रिमाइंडर लीव करेगा। जब भी रिमाइंडर आएगा डैट मीन्स वो लीप ईयर नहीं है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे no, it is not a leap year. Is your year of birth, जिसमें आप, जिस ईयर में आप पैदा हुए हो, is your year of birth a leap year, क्या वो साल लीप ईयर है? तो ये क्वेश्चन बेटे आपके लिए होमवर्क रहेगा और इस क्वेश्चन को हम डिस्कस भी नहीं करेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप सबके आंसर्स अलग-अलग होंगे। आप अपना अपना ईयर देखिए, आप किस ईयर में, अ, आपका बर्थ हुआ था और आप उसको 4 से डिवाइड कीजिए। अगर कुछ रिमाइंडर रिमेन बच रहा है दैट मीन्स वो लीप ईयर नहीं है। अगर कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा, 0 आ रहा है लास्ट में, तो वो लीप ईयर है, तो आपका आंसर हो जाएगा यस। अगर लीप ईयर नहीं है तो आपका आंसर हो जाएगा नो। ओके, तो यहाँ पे बेटे इस क्वेश्चन के तो आंसर डिफरेंट होंगे आप सबके, तो इसलिए इस क्वेश्चन को हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, आपने खुद से करना है, ठीक है। अपनी खुद की आपने, अ, लीप, अ, जो आपका खुद का, अ, बर्थ है जिस ईयर में, वही उसको ही आप चेक करेंगे, किसी और का चेक नहीं करेंगे। Okay, now see the C part, how many days are there in a leap year? Leap year में कितने डेज होते हैं? अगर हम पूरे साल के यानी 1 ईयर के डेज देखें सारे मंथ के ऐड करके तो 365 होते हैं बेटे, लेकिन लीप ईयर में एक दिन बढ़ जाता है, that is 366 days. Okay, how many days are there in a month of February in a leap year? जब लीप ईयर होता है तो फरवरी के मंथ में कितने डेज होते हैं? मैंने आपको पहले भी बताया था फरवरी में 28 डेज होते हैं, लेकिन जब लीप ईयर होता है तो एक दिन फरवरी का बढ़ जाता है, डेट इज 29। ओके, आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर है बहुत अच्छे से। चलिए वर्कशीट 2 करते हैं अब हम। आंसर द फॉलोइंग, ये क्वेश्चन भी आपका बुक में ही होगा।
Okay, worksheet आपकी बुक में ही होगी, आपने बुक में ही करना है। पेंसिल इरेजर लेके बैठिए सभी के सभी। Name all the three hands of a clock. Clock के थ्री हैंड कौन कौन से होते हैं? चलिए, एक तो होता है बेटे आवर हैंड जो सबसे स्मॉलेस्ट होती है। एक होता है मिनट हैंड जो स्मॉलेस्ट वाला जो हैंड है उससे थोड़ी, उससे बड़ी होती है, ठीक है। और एक होता है बेटे सेकंड हैंड जो बहुत बारीक सी होती है, बिल्कुल पतली सी। तो थ्री हैंड्स होते हैं क्लॉक के। Okay, now see the B part. Name the hand which moves the fastest. सबसे फास्टेस्ट कौन सी मूव करती है? ऑब्वियसली सेकंड वाली, फटाफट से चलती है, one two three like this वो मूव करती रहती है। तो हम यहाँ लिख देंगे सेकंड। स्पेलिंग देखेंगे सभी के सभी, S E C O N D. Okay, which hand moves the slowest? Slowest का मतलब जो स्लो स्लो आराम से मूव करती है, तो वो कौन सी होती है? Hour hand, H O U R, hour hand. Okay, यहाँ पे हैंड भी हम लिख देते हैं साथ में। Now what is the smallest unit of time? सबसे छोटी यूनिट कौन सी होती है? अब देखिए बेटे, आवर है, आवर को हम चेंज कर सकते हैं मिनट में, है ना। वन आवर में सिक्सटी मिनट होते हैं, ओके, और वन मिनट में बेटे सिक्सटी सेकंड होते हैं, ठीक है। हम सेकंड में भी चेंज कर सकते हैं मिनट को, लेकिन सेकंड से फर्दर हम आगे चेंज नहीं कर सकते। तो सेकंड जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है। सेकंड जो है वो आपका एक हैंड भी होता है क्लॉक का और स्मॉलेस्ट यूनिट भी होती है। Okay, keep this thing in your mind. जो स्मॉलेस्ट यूनिट है टाइम की वो सेकंड है। ओके।